बेश के प्रधान मंत्री नरेंगी मुदी द्वारा पूरे बेश में चलाए जा रही स्वाच भारत निशन योजना को विकास्खंग में बैठे अधिकारी ठेंगा दिखा रहे हैं जिसके चलते क्षेत्यों के पोखनी गाउं में शोचालय निमाण में जमकर धांध्री की गई है इस गाउं में कहीं पर शोचालय की एक किस्ट बेढ़ी गई है तो दूसरी किस्ट साली बीट जानी के बाद भी लाभार्थियों के खाते में नहीं पहुची जिसके चलते लाभार्थी अधर में लटके हुए हैं आपको बता दो कि उप्त गाओं में वासी पात लाभार्थी उने बताया कि शोचालय निर्मान का कारे अधूरा पड़ा हुआ है इस गाओं में कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जिनको शोचालय की बड़ी आवश्यकता है इनके घर की बभी बेटियों को घर में इजज़ग घरना हुने की वजहें से प्रतिदिल बाहर जाना पड़ता है उनी ये बताया कि कई बार पंचायत सेक्रेटरी प्रधान और उच्छा दिकारीं से भी शिकायत की है लेकिन आज तक उनी शोचालय नशीर नहीं हुआ और इजज़ग घर की बाट जोटे जोटे इन सब की आँखे पत्रा गई है वही गाओं की महिलाओं ने बताया कि उनी बाहर सोच के लिए जाने में बड़ी कटिनाईयों का सामना करना पड़ता है जिसकी वज़एं से उनी शोचालय की दरकार है लेकिन अतिकारी है कि कई बार कहनी के बावजी उन भी ध्यान नहीं दे रहे हैं साथ ही गाओं में जो शोचालय बना दिये गए हैं वह मात दिखावा ही बनकर रहे गए हैं उन महिलाओं ने वह भी बताया कि सरकार के पैसुं द्वारा बनवाए गए कुछ शोचालय तो खंडहर में तब्लीर दो गए हैं और कोछ ऐसे ही जिनका प्रयोग करते हुए ग्रामिन डरते हैं कि उसमें श्रॉच करते समय कोई अनुमी न हो जाए रामिन बताते हैं कि पंचायत सेक्रेटरी और प्रधान की खाव कमा नीती के चलते गाउं में गंगी का अमबार व्याप्त है और स्वच भारत निशिन की जमकर दिजजियां उड़ाई जा रही है महराज गंज विकास कंट क्शेत्र के पोखर में भगन का पुर्वा कीर्ती का पुर्वा चितनी का पुर्वा आधी गाउम में खंट विकास अधिकारी एडियो पंचायत पंचायत सेक्रेटरी के खाव कमा नीती के चलते सरकार द्वारा चलाई जा रही जनकल्यानकारी यो कहा के रहने वाले क्या समस्या है क्या समस्या है कि सब लोगों की लेटिंग आ गई है अभी आधे लोगों की लेटिंग बागी है कि कि अवड़ा कि प्रधां से बूलो तुँ में बार बार जाकर कि बोलते हैं कि आजाए आएगा ठाला जाएगा परसां आजाएगा है कहा कि रहने वाले पोन सो का सुक्षा है संचालए क्यों अधूरो पड़ा कि पूरा नहीं आएगी कि ऐसे जा चाहिए एक बार आवज हैं दुबारन ही या हम करनी क्या समस्या है कि ते शुर्चाले इस चाहिए ये प्ली में संद्धिया है उसके बाद में परहन दे हमके लप्ता में बेंकोम तक का फी परिशने कितने दिन हुआ है एक साल तरह नहीं आई कहां कि रहने वाली क्या समस्या है कहां कि रहने वाले है क्या समस्या है तब भी नहीं मिला राम भावन कहां के रहने वाले हैं क्या समस्या है अरे समस्या ही लेटरिंग की है लेटरिंग सब लोगन की बन गई हम कई बार अधार कार्ड भी दिया और कागट जो लगते हैं दिया भी आई नहीं कहा किसी अधिकारी से आपने पंचायत मित्र को दिया था और और कई बारी सब जोन तर्यांगन बाड़ी वाली आए रहा है इनका दिया रहा है कि कहिंके अगले लिस्ट में आ जाई